Hello everyone, storyteller Shivani में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे गांधी जी द्वारा लिखे गए एस्से के बारे में, जिसका नाम है Indian civilization and culture. Gandhi ji ने कई कहानियाँ और एसेज लिखे, ये उनमें से एक है। इस एस्से में उन्होंने इंडियन सिविलाइजेशन और मॉडर्न सिविलाइजेशन के बीच का अंतर बताने की कोशिश की है। तो चलिए शुरू करते हैं। गांधी जी का मानना है कि भारतीय सभ्यता को दुनिया में कोई नहीं हरा सकता। जो बीज हमारे पूर्वजों ने बोए उनकी बराबरी कहीं नहीं। रोम की सभ्यता खत्म हो गई, ग्रीस के साथ भी यही हुआ। फेरो जो प्राचीन मिस्र का राजा था उसका भी प्रभाव खत्म हो गया। जापान वेस्टर्नाइज्ड हो गया, यानी वेस्टर्न कल्चर्स को अपना लिया। चीन के बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन भारत आज भी कैसे भी अपनी नींव पर टिका है, मूल सिद्धांतों पर अडिग है। यूरोप के लोग ग्रीस और रोम के लेखों से सीखने की कोशिश करते हैं, जिनमें अब पहले जैसा महत्व नहीं बचा, और उनसे सीखने की कोशिश में यूरोपियंस को ये लगता है कि जो गलती ग्रीस और रोम ने की वे उसे नहीं दोहराएंगे। ये तो उनकी दयनीय स्थिति है, यानी कि उनकी अपनी कोई सभ्यता नहीं है, कल्चर नहीं है, और जिनका कल्चर वो अपनाने की कोशिश कर रहे हैं उनमें भी वैसी कोई ग्लोरी नहीं बची। और इन सब के बीच भारत अडिग है और यही उसकी ग्लोरी है। इंडिया के लोगों पर ये इल्ज़ाम लगाया जाता है कि हम इतने असभ्य, अनपढ़ और हठी या मूर्ख हैं कि हमारे लिए किसी बदलाव को एडॉप्ट करना संभव ही नहीं है, जबकि ये तो बिल्कुल हमारी विशेषता के अगेंस्ट लगाया गया चार्ज है। यही तो इंडिया की मेरिट है कि सबने अपनी अपनी एडवाइस इंडिया पर थोपने की कोशिश की, लेकिन लेकिन भारत अडिग रहा। यही इसकी सुंदरता और इसकी ढाल है। सभ्यता का मतलब ही यही है कि जो हमें कर्तव्य पथ की ओर ले जाए। कर्तव्य का पालन और नैतिकता का पालन दोनों कन्वर्टिबल हैं, यानी परिवर्तनीय टर्म है, यानी दोनों एक ही हैं। नैतिकता का पालन का मतलब है अपने दिमाग और पैशंस यानी जुनून पर नियंत्रण। गुजराती में सिविलाइजेशन का मतलब होता है गुड कंडक्ट, यानी अच्छा आचरण, अच्छी प्रणाली। अगर ये डिफिनेशन सही है तो इंडिया को, जैसा कि कई राइटर्स ने बताया, किसी से कुछ सीखने की ज़रूरत नहीं है। दिमाग एक अशांत पक्षी की तरह है, इसे जितना मिले उतना ही और वह चाहता है और तब भी अनसेटिस्फाइड रहता है। जितना हम अपने जुनून में लिप्त होते हैं वो उतना ही बेलगाम होता है।
इसलिए हमारे पूर्वजों ने एक लिमिट बनाई थी। उन्हें ये पता था कि खुशी केवल एक मानसिक स्थिति है। एक आदमी जो अमीर है, ज़रूरी नहीं कि वो खुश हो, और गरीब है इसलिए नाखुश हो। अमीरों को दुखी और गरीबों को प्रायः सुखी देखा जा सकता है। इन सब चीज़ों को ऑब्ज़र्व कर हमारे पूर्वजों ने हमें लग्जरीज और प्लेजर्स से वंचित रखा। हमने उसी हल को काम में लिया जो हज़ारों साल पहले रहते थे और उसी तरह की कुटिया को संभाला जो पहले के समय में भी थी, और हमारी भारतीय शिक्षा भी पहले जैसी ही है। हमारे पास जीवन को खुरचने वाले कंपटीशन जैसी कोई व्यवस्था नहीं थी। हर कोई अपना व्यवसाय या कारोबार करता और रोज़ी रोटी कमाता। ऐसा नहीं था कि हमें मशीन बनाना नहीं आता था, लेकिन हमारे पूर्वजों को पता था कि अगर हम इन चीज़ों में मन लगाएंगे तो दास बन जाएंगे और नैतिकता को खो देंगे। इसलिए उन्होंने सोच समझकर ये डिसाइड किया कि हम जो अपने हाथ पैर से कर सकते हैं वही करना चाहिए। उन्हें पता था कि हमारी खुशी और हेल्थ हाथ और पैरों के प्रॉपर यूज़ में ही शामिल है। आगे उन्होंने तर्कसंगत बात ये की कि बड़े शहर एक जाल और यूजलेस बाधा है और वहाँ लोग खुश नहीं रहेंगे। वहाँ चोर, डाकुओं, वैश्यावृत्ति और अवगुणों का बाहुल्य होगा और गरीबों को अमीरों द्वारा लूटा जाएगा। इसलिए वे छोटे गांवों में ही संतुष्ट थे। पूर्वजों ने देखा कि राजा और उनकी शक्ति नीति के अधीन थी और इसलिए खुद राजाओं ने इस धरती का शासन ऋषियों और फ़कीरों के अधीन रखा। यानी खुद राजा भी ऋषियों मुनियों की बातें मानते थे, उनकी सलाह मानते थे। और वो देश जिसकी बनावट ऐसी हो वो दूसरों से सीखने के बजाय सिखाने के लिए ज़्यादा फिट है। इस देश में कोर्ट्स, लॉयर्स और डॉक्टर्स हुए, लेकिन सभी की एक सीमा थी। हर कोई जानता है कि इनमें से कोई भी प्रोफेशन पार्टिकुलरली सुपीरियर नहीं है। इसके अलावा ये वकील और वेद लोगों को लूटते नहीं, ये लोगों पर आश्रित हैं, ना कि उनके मास्टर हैं। न्याय भी फेयर यानी उचित होता था। नॉर्मली लोग कोर्ट्स को अवॉइड करते थे। कोई दलाल नहीं थे जो लोगों को अदालत का प्रलोभन दे। बुराइयां भी बड़े शहरों के आसपास ही दिखती थीं। साधारण लोग तो स्वतंत्रता से रहते और कृषि करते थे। उन्होंने ही सुराज्य को एंजॉय किया है। भारतीय सभ्यता जैसे कि मेरे द्वारा डिस्क्राइब की गई है का वर्णन उसके वोटरीज यानी भक्त और रिस्पॉन्सिबल सिटीजन्स द्वारा ऐसा ही बताया गया है।
दुनिया के किसी भी भाग में या किसी भी सभ्यता में ऐसा नहीं है कि हर इंसान परफेक्ट हो। नैतिक स्वभाव को उन्नत करना ही भारतीय सभ्यता की प्रवृत्ति है, जबकि वेस्टर्न सिविलाइजेशन की प्रवृत्ति इमोरलिटी फैलाना है। वेस्टर्न गॉडलेस है, यानी भगवान में विश्वास नहीं रखते, जबकि इंडियन सिविलाइजेशन भगवान के विश्वास पर ही बेस्ड है। तो हर देश प्रेमी के लिए ओल्ड इंडियन सिविलाइजेशन से लिपटे रहना ठीक वैसा ही है जैसे एक बच्चा अपनी माँ के स्तनों से लिपटा रहता है। आगे गांधी जी कहते हैं कि ऐसा नहीं है कि वो वेस्ट से यानी वेस्टर्न सिविलाइजेशन से नफ़रत करते हैं, बल्कि वो उनके बहुत सी चीज़ों के लिए आभारी हैं जो उन्होंने वेस्टर्न लिटरेचर से सीखा, लेकिन वो मॉडर्न सिविलाइजेशन के आभारी हैं उन्हें ये सिखाने के लिए कि अगर वो इंडिया को उसके बेस्ट फॉर्म में लाना चाहते हैं, ऊंचाइयों पर देखना चाहते हैं, तो उन्हें ईमानदारी से देश के लोगों को ये कहना चाहिए कि हमें मॉडर्न सिविलाइजेशन को हर कीमत पर दूर रखना है, इसे निकाल फेंकना है। मॉडर्न सिविलाइजेशन है क्या? ये मटेरियल की पूजा है, यानी भौतिकवाद की पूजा। ये हमारे अंदर के निर्दयी जानवर की पूजा है। ये शुद्ध मटेरियलिज्म है, यानी डिज़ायर फॉर वेल्थ और लग्जरियस सामानों की इच्छा। मॉडर्न सिविलाइजेशन कुछ नहीं है अगर ये हर कदम पर मटेरियल सिविलाइजेशन की जीत के बारे में ना सोचे, यानी जो भी इन्वेंशंस हुए, डिस्कवरीज हुई, उसके बिना मॉडर्न सिविलाइजेशन कुछ नहीं। और दो सभ्यताओं में कंपेयर करना, उनके गुणों का मापना शायद अननेसेसरी है, क्योंकि वेस्ट की सभ्यता ऐसी है जो उनके क्लाइमेट और सराउंडिंग्स को सूट करे और हमारी जो हमारी स्थिति को सूट करे, और दोनों सिविलाइजेशंस अपनी अपनी जगह ठीक है। मॉडर्न सिविलाइजेशन की विशिष्टता ये है कि इसमें हमारी इच्छाओं पर कोई लगाम नहीं, जबकि एंशिएंट सिविलाइजेशन में इन इच्छाओं पर सख्त प्रतिबंध और नियंत्रण था। और ये जो असंतोष आता है, ये इसी भविष्य की स्थिति को सुधारने में जो लोगों का यकीन है और हर किसी में बेस्ट बनने की इच्छा, इसी कारण आता है। पुरानी या ईस्टर्न यानी इंडियन सिविलाइजेशन में अवरोध इसी बिलीफ से अराइज होता है जब हम खुद पर नहीं लेकिन फ्यूचर की स्थिति में विश्वास रखते हैं और किसी दैविक शक्ति के एग्जिस्टेंस में।
मॉडर्न इन्वेंशंस के जो इमीडिएट और इतने बढ़िया रिजल्ट हुए कि उनका प्रतिरोध करना तो पागलपन होगा, लेकिन गांधी जी को इसमें कोई डाउट नहीं कि मनुष्य की जीत इसके प्रतिरोध में ही है, इन्हें रेजिस्ट करने में ही है। हम कुछ क्षणों के सुख के लिए जो परमानेंट अच्छी चीज़ है उसे खो देने के खतरे में है। जैसे जैसे वेस्ट में लोगों ने भौतिक चीज़ों में कई वंडरफुल डिस्कवरीज की हैं, ठीक वैसे ही हिंदुत्व ने भी धर्म की, आत्मा की कई शानदार डिस्कवरीज की हैं। लेकिन हमारे पास इन महान और अच्छी डिस्कवरीज के लिए आँखें नहीं, यानी हम देखना ही नहीं चाहते। हम वेस्टर्न साइंस ने जो भौतिक विकास किया है उसकी चकाचौंध में है, चकित हैं। गांधी जी इस विकास से मोहित नहीं है, बल्कि ऐसा लगता है कि भगवान ने अपनी बुद्धिमानी से भारत को इन क्षेत्रों में प्रोग्रेस करने नहीं दिया, ताकि भारत के सामर्थ्य से भौतिकवाद के प्रवाह को रोकने का मिशन सफल हो। आखिरकार हिंदुइज्म यानी हिंदुत्व में कुछ तो है जिसने इसे आज तक जिंदा रखा है। इसने बेबीलोनियन, सीरियन, पर्सियन और इजिप्टियन सभ्यताओं का अंत देखा। अपने चारों ओर एक नज़र डालें, रोम कहाँ है और ग्रीस कहाँ है? क्या आप कहीं भी गिबॉन की इटली पाते हैं या एंशियंट रोम, वो रोम जो इटली था? ग्रीस में कहाँ है दुनिया भर में फेमस एटिक सिविलाइजेशन? और अगर कोई इंडियन बहुत पुराने रिकॉर्ड्स देखे और फिर अपने आसपास देखे तो वह ये कहने पर मजबूर हो जाएगा कि हाँ, मैं यहाँ पुराने भारत को अभी भी देख सकता हूँ। यानी कि हम जो थे आज भी वही हैं और देशों की तरह हमारी सभ्यता खत्म नहीं हुई है। ये सच है कि यहाँ वहाँ गोबर के ढेर हैं, लेकिन उन्हीं के नीचे समृद्ध खजाने हैं। और इन सबने आज तक इसलिए सरवाइव किया क्योंकि हिंदुइज्म ने एक लिमिट बनाई और मटेरियल की तरफ नहीं, लेकिन इस स्पिरिचुअल डेवलपमेंट पर जोर दिया। हमारी सभ्यता, हमारी संस्कृति, हमारा स्वराज हमारी इच्छाओं के विस्तार पर नहीं, विलासिता या अतिभोग पर नहीं, लेकिन अपनी इच्छाओं पर लगाम यानी आत्मनिषेध पर आधारित है। इसमें कोई शक नहीं कि यूरोपियन सभ्यता यूरोपियंस को सूट करती है, लेकिन ये इंडिया को बर्बाद कर देगी अगर हम इसे कॉपी करने की कोशिश करें। और इसका मतलब ये नहीं कि हम अच्छी और अपनाने लायक चीज़ों को अडॉप्ट नहीं कर सकते या अपना नहीं सकते। और इसका मतलब ये भी नहीं कि यूरोपियन सभ्यता में जो भी बुराई आ गई है वो उसे अलग नहीं कर सकते या करेंगे।
मटेरियल कंफर्ट, भौतिक सुख की सतत खोज और इसे बढ़ाना एक बुराई है। और मैं ये निर्भीक होकर कहता हूँ कि अगर यूरोपियंस कंफर्ट्स के बोझ तले मरना या बर्बाद होना नहीं चाहते, जिनके वो गुलाम हो चुके हैं, तो उन्हें अपने नज़रिए को बदलना होगा। हो सकता है मैं गलत पढ़ रहा हूँ, लेकिन मुझे पता है भारत का इस गोल्डन फ्लीस के पीछे भागना मृत्यु को आमंत्रण जैसा है। गोल्डन फ्लीस ग्रीक मैथोलॉजी से रिलेटेड है। आगे गांधी जी कहते हैं कि हमें वेस्टर्न फिलोसोफर के मोटो को अपने दिलों पर लिख लेना चाहिए, जो था plain living and high thinking, सादा जीवन उच्च विचार। आज कई हाई लिविंग अफोर्ड नहीं करते और हम कुछ ही हैं जो जनता के लिए सोच रखने का जोखिम उठाते हैं, जहां व्यर्थ ही हाई लिविंग की सर्च या खोज है और उच्च विचार लापता है। रियल सेंस में सभ्यता इच्छाओं की वृद्धि नहीं बल्कि स्वेच्छा से इन इच्छाओं पर प्रतिबंध है और ये अकेले ही संतोष और सेवा के लिए खुशी और क्षमता को बढ़ाता है। एक सर्टेन डिग्री तक आराम और शारीरिक तालमेल जरूरी है, लेकिन एक लेवल के बाद ये हेल्प की बजाय बाधा बन जाती है। इसलिए अनलिमिटेड इच्छाओं के निर्माण और उनकी पूर्ति एक भ्रम और जाल है। किसी की शारीरिक ज़रूरतों का संतोष, इवन किसी की अपनी छोटी ज़रूरतों का भी एक अंत होना चाहिए, इसके पहले कि ये शारीरिक और इंटेलेक्चुअल विलासिता में भ्रष्ट हो, बर्बाद हो। एक आदमी को अपनी शारीरिक और सांस्कृतिक परिस्थितियों को व्यवस्थित करना चाहिए ताकि वे उसे मानवता की सेवा में बाधा ना दें, जिस पर सभी ऊर्जा केंद्रित होनी चाहिए। तो ये था गांधी जी का essay Indian civilization and culture. Thank you.